अलो नमस्कार दोस्तों स्वागते मटेरास वर्ल्ड यूट्यूब चैनल पर और अगर भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सबसे फ़ले यही कव्मा की चैनल को सब्सक्राइब करें फिर लाइक और शेर भी जरूर मैं आया हूँ रावत भाटा रावत भाटा पर जो राणा प्रताप सागर डैम बना है उसी को देखने और उसी के अलावा में फिर क्रोकोडाइल पॉइंट और पाड़ा ज़र साती साथ चार बुजा मंदिर बाडोली टेंपल भी देखने के लिए आये था तो बने रही है मटेरास वर्ल्ड पर दिखाता हूँ आपको रावत भाटा की एक से एक बहतरी खूपसुरत जगे तो दोस्तो ये है बाडोली टेंपल बाडोली मंदिर बाडोली गाउं में रावत भाटा से लगभग 3-4 किलोमेटर पर दूर ये एरिया है जिसका नाम है बाडोली टेंपल और काफी प्राचीन एतिहासिक ये मंदिर है बाडोली के आर्केलोजिकल सर्वे उफ इंडिया ने इसको नोटिफाई किया था 1956 में और औरंग जेब जब आकरमन किया था भारत पर तो जब कई सारे मंदिर तोड़े गए थे तो उनी में से ये भी एक जगह है जिसको औरंग जेब ने डिस्टोई किया था मुगल अकरान था मुगल एंपरर औरंग जेब तो ये है बाड़ोली टेंपल इस तरह कि यहाँ पर नो मंदिर है दोस्तों घाटेश्वर मंदिर भी इसको कहते हैं बाड़ोली टेंपल कह दें या फिर घाटेश्वर मंदिर भी कह दें कई सारे लोग यहाँ पर आते हैं खास करके शाम के समय घुमने के लिए गार्डन भी काफी अच्छा मेंटेंड है यहाँ पर तो शाम के समय खूप सूरत नजारा है दोस्तों और यह गार्डन भी काफी बढ़िया मेंटेंड है इसको देख करके मुझे बिल्कुल जालावाड जालरा पाड़न में जो फर्बल गार्डन है उसकी याद आ गई वहाँ पर भी इस तरह की हरी हली है और शाम के समय कई सारे लोग आते हैं गुमने के लिए ये सामने आपको दिखाई दे रहे हैं बाड़ूली के मंदिर ये पीछे का हिस्सा इस मंदिर का बहत खूप सुरत ये आप देख सकते हैं खंडित हैं एतियासिक द्रिस्टिकोन से काफी महतुपूर है और कोटा के पास दरा में भी दरा शेत्र में भी इस तरह के टेंपल रिमेंस आपको देखने को मिलेंगे गनेश जी पत्थर के काउट पत्थर से बने वे लेकिन खंडित है तो इस तरह के नो मंदिर यहाँ पर शेत्र में है इस जगे पर है बाड़ोली विलेच बाड़ोली गाउं रावद भाटा शेहर से चार तीन-चार किलोमेटर दूर लगबग लेकिन जगे काफी खूपसूरत है इतियासिके आप जरूर यहाँ पर आएं और यह आप लाइन से देख सकते हैं शिवलिंग एक के बाद एक एक के बाद एक कई सार शिवलिंग और इधर यह जो पिलर पड़े हैं यह खंडित मंदिर जो हैं उसके निकलेवे पिलर मुगल अकरानता की कुरूरता को दर्शाते हैं और ऐसे टेम्पल रिमेंस आपको हर जगे मिल जाएंगे राजस्तान में इंडिया में इसकी जान करिए कि इस मारक पुरा ततुविभाग ने निस्सो अठाण में क्यादीन रास्टे में तो का इसका गोशित किया है और ये एक कुंड भी यहां पर बनावा है प्राचीन कुंड ये नजर आता है बिलकुल बाडुली टेम्पल्स के पास और ये जो कुंड है बिलकुल ही इसकी क्रोस की आकरती है क्रोस की आकरती का ये कुंड बनावा है प्राचीन कुंड है ये हनुमान जी और दोस्तों ये मंदिर की खासियत ये है कि कहीं पर भी सिमेंट का इस्तमाल नहीं किया गया आप देख सकते हैं नीचे से लेकर कि उपड़ता कि ये जो पिलर है कोलम है कहीं पर भी किसी भी तर क्रवड जो कारिगरी है उसको अधोध बनाता है और ये गुज़र या गुज़र प्रतिहार स्टाइल के मंधिर है आपने मुगल आर्किटेक्ट अगा राजपुच्छेलि का अर्किटेक्ट भी देखा हुगा और ये हैं मुगल मुगल नहीं गुज़र प्रतिहार तो अब हम वापस जाते वे आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई जगे पसंद आई जानकरी पसंद आई है पसंद आए तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें बने रहें मटे रास वल के साथ सी यो गुट बाई